नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको पैंट की साइड स्लिट बनाना बताऊंगी। ये मैंने पैंट की कटिंग कर रखी है। ये हम कटिंग करते समय ही पैंट की निशान लगा लेते हैं। जैसे कि ऊपर से मैंने ये पूरी पैंट कंप्लीट कर रखी है। देखिए ऊपर मैंने ये नेफा बना रखा है, सिर्फ इसमें लास्टिक डालनी रह गई है। अब ये ऊपर से हमारा तैयार है। अब यहाँ से नाप लेके जितना भी पैंट का तैयार नाप है उस पर हम यहाँ पे निशान लगा लेते हैं, जो कि हम पैंट की कटिंग करते समय ही लगा लेते हैं। अब आपको जितना भी साइड कट चाहिए उतने पे आप निशान लगा लें। जैसे मुझे ये दो इंच पे कट चाहिए तो मैं यहाँ पे दो इंच पे निशान लगा लूँगी। अगर आपको डेढ़ इंच पे चाहिए तो आप डेढ़ इंच पे निशान लगा लें। जितना भी हम ऊपर कट का निशान लगाते हैं हमें उसी हिसाब से नीचे का मार्जिन रखना होता है। जैसे मैंने ऊपर दो इंच पे निशान लगाया है तो नीचे का मार्जिन हमें ढाई इंच पे लेना है। अगर हम ऊपर डेढ़ इंच पे निशान लगाएंगे तो नीचे का मार्जिन हम दो इंच पे लेंगे। हमें आधा इंच नीचे से कपड़ा ज़्यादा लेना होता है। अब इस तरह से निशान लगाने के बाद अब हम यहाँ तक साइड में सिलाई लगाएंगे। ये मैंने यहाँ से थोड़ी सी सिलाई लगा रखी है। अब हम आगे सिलाई लगाते हैं। इस तरह सिलाई लगाने के बाद जो हमने ये निशान लगा रखा है यहाँ पे लाने के बाद इसे पक्का कर देंगे। पक्का करने के बाद यहाँ से हम निकाल देंगे। अब देखिए मैंने इस तरह से ये साइड में पूरे में सिलाई लगा ली है। अब हम इसको ऐसे खोल देंगे। देखिए खोलने के बाद हमें सीधी तरफ से इस तरह से खोलना है और इसे रख के अब नीचे का जो ये कपड़ा हम इस तरह से इसे मोड़ देंगे। अब मोड़ने के बाद जो हमने ये निशान लगाया है, देखिए ये हमारा तैयार नाप का निशान है, तो यहाँ पे हम इस तरह मोड़ देंगे। इस तरह मोड़ने के बाद अब ऊपर से हम आधा इंच इस तरह मोड़ देंगे। देखिए ये हमने जो आधा इंच मार्जिन में हमने ज़्यादा लिया था वो इसलिए लिया था ताकि हमारे ऐसे मोड़ने में चला जाए। अब इस तरह मोड़ने के बाद बिल्कुल कोने से देखिए जहाँ पे हमारी ये सिलाई ख़त्म होती है बिल्कुल वहाँ से हमें शुरू करना है। मैं एक बार फिर से ऐसे मोड़ के दिखाती हूँ। देखिए इस तरह मोड़ना है। मोड़ने के बाद जहाँ हमारी ये सिलाई आ रही है इससे बिल्कुल किनारे पे ऐसे सिलाई लगानी है। सिलाई हमें आधा इंच के मार्जिन पे लगानी है। जिस तरह से हमने पैंट में किनारे पे सिलाई लगाई थी इस तरह ही हमें ये सिलाई लगानी है। देखिए मैं आपको दिखाती हूँ सिलाई करके। ये देखिए इस तरह से हमें ये सिलाई लगानी है। अब जिस तरह ये सिलाई लगाई है इसी तरह हम दूसरी साइड में भी सिलाई लगा लेंगे। इसको इस तरह मोड़ देंगे। मोड़ने के बाद इसे ऊपर की तरफ करते हुए देखिए इस तरह ऊपर की तरफ करते हुए और यहाँ से हमें ये मार्जिन निकाल देना है। अब मार्जिन लगाने के बाद इसको भी हम इसी तरह से मोड़ देंगे। मोड़ने के बाद आधा इंच हमें ये मोड़ देंगे और फिर यहाँ पे हम सिलाई लगा देंगे। जैसे हमने उसमें सिलाई लगाई थी इसी तरह हमें इसमें भी सिलाई लगानी है। बिल्कुल कोने से सिलाई कर शुरू करते हुए हमें ये सिलाई लगानी है और यहाँ पे लाके ऐसे पक्का कर लेंगे। देखिए इस तरह से मैंने ये दोनों तरफ सिलाई लगा ली है।
अब सिलाई लगाने के बाद अब हम इसको ऐसे पलट देंगे। देखिए बिल्कुल अच्छे से हमें ये कोना निकालते हुए पलटना है। इसी तरह वो दूसरी साइड से भी हम ऐसे पलट देंगे। अब कैंची की नोक से हमें बिल्कुल अच्छे से नोक निकाल देनी है। इस तरह हमें ये दोनों साइड से नोक निकाल देंगे। अब देखिए हमने ये नोक निकाल दी है। अब मोड़ने के बाद देखिए कितनी फिनिशिंग से हमारे ये मुड़ के सीधी साइड से ये तैयार हुआ है। देखिए कितनी फिनिशिंग से। अब मैं इसको उल्टा करके दिखाती हूँ। उल्टा करने पे ये देखिए इस तरह से आएगा। अब जो हमने आधा इंच का हमने मार्जिन मोड़ने के लिए लिया था वो इस तरह से मोड़ देंगे और मोड़ने के बाद हम नीचे की तरफ ये हाथों से प्रेस करते हुए सिलाई लगा लेंगे। अब देखिए मैंने ये इस तरह से ये मोड़ा था। मोड़ने के बाद हम यहाँ पे सिलाई लगा लेंगे। आप चाहे तो यहाँ तुरपाई भी कर सकते हैं। अब यहाँ पे लाने के बाद दोनों को बिल्कुल एक संग इकट्ठा कर लेंगे और एक बारी ऐसे सिलाई दोबारा से लगाते हुए फिर आगे की तरफ सिलाई लगा लेंगे। हाथों से अच्छे से प्रेस करते हुए हमें ये सिलाई लगा लेनी है। देखिए दोस्तों, हमने ये एक साइड के ये silt हमने तैयार कर ली है। कितनी फिनिशिंग से हमारी यहाँ से भी तैयार हुई है और सीधी तरफ से देखिए ये कितनी सफाई से हमारा बनके ये silt बनके तैयार आया है। देखिए ये बिल्कुल इसे हम गुम silt भी कहते हैं और बिल्कुल सफाई से बनके ये तैयार आया है। अब हम इसको ऐसे मोड़ के, मोड़ने के बाद मोड़ी का निशान लगा लेंगे और फिर सिलाई लगा देंगे। देखिए इस तरह हमें ऐसे मोड़ना है। मोड़ने के बाद यहाँ पे जो भी तैयार मोड़ी है वो निशान लगा के इस पर सिलाई लगा लेंगे। देखिए मैंने ये सिलाई लगा ली है। अब सिलाई लगाने के बाद अब मैं आपको इसको सीधा करके दिखाती हूँ। देखिए मैंने ये सीधा कर दिया है। सीधा करने के बाद देखिए साइड में ये इस तरह से कट बन के आया है। इसी तरह मैंने ये दूसरी पैंट की मोहरी भी तैयार कर ली है। यहाँ पे भी देखिए ये इस तरह ये साइड कट बन के तैयार आया है। तो मैंने ये दोनों तरफ से ऐसे कट बना के तैयार कर लिए हैं। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ कमेंट में बताएं, साथ ही लाइक और सब्सक्राइब भी करें। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।